हसरंगा को छोड़ करके RCB ने कहीं बड़ी गलती तो नहीं कर दी? जी हाँ, हसरंगा को छोड़ करके फिलाल बैंगलोर पच्छता रहा होगा क्योंकि अफगानिस्तान वर्सिस श्रिलंका में एक बार फिर से हमें हसरंगा का जल्वा देखने को मिला कुछ टाइम पहले हमने LPL में भी उनको देखा था किस तरह से लाजवाब परफॉर्मेंस की थी और उसी टाइम ये बात निकल गई थी कि शायद हसरंगा को पिक कर लेना चाहिए था क्योंकि हसरंगा जिस टाइम आक्शन हो रहा था वो उन खिलाडियों में से थे जो पहले राउंड में नहीं भी के थे और दूसरे राउंड में सन्राइजर्स हाइदराबाद सिर्फ और सिर्फ देड करोड में उन्हें ले करके चली गई तो वो एक प्रॉपर स्टील जैसा दिखा क्योंकि वो खिलाडी उसका प्राइस देर तरोड तो बिल्कुल भी नहीं था अगर आज की मैज की बात करूँ तो जहां पर शुलंका एक टाइम पर ऐसा लग रहा था हो कि उनकी हालत खराब है पचपन रन पर चार विकेट गिर चुकी थी तो ऐसा लगा कि अफगानिस्तान काफी टाइट स्थिती में है लेकिन फिर आते हैं हसारंगा और गेम को इधर से उधर करके रख देते हैं महज 32 बॉल में 32 बॉल खेलते हैं कुछ 67 रन बनाते हैं 209 के स्ट्राइक रेट से इस हसारंगा को आप यूज्वली शायद RCB में इस तरह से नहीं देखा होगा आपने हसारंगा जब जब अखुद कप्तान भी हैं तो जब जब कप्तानी करते हैं LPL में हमने देखा थोड़ा उपर आना प्रेफर करते हैं और जब उपर आते हैं तो खूब रन मारते हैं यहाँ पर जो 32 बॉल में 67 रन आए उसमें 7 चौके और 3 चके थे जहाँ पर दूसरी तरफ उनकी पूरी टीम ने 87 रन बनाए और पूरी टीम ने 87 रन 82 बॉल में बनाए वाज 106 के स्ट्राइक रेट से 8 चौके पूरी टीम ने मारे और 2 चके जहाँ पर हसारंगा ना के लिए 7 चौके और 3 चके मार दिये वाँ पर पूरी टीम 8 चौका और 2 चके पर रही तो ये चीज़ साफ साफ दिख रही थी कि इसको आप कह सकते हो कि skipper leading from the front तो जिस तरह से T20 में हमने अब से पहले उनको देखा था एक बार फिर उसी अवतार में दिखे तो अब ऐसा लग रहा है कि sun rises हाइदराबाद की कहीं न कहीं बल्ले बल्ले हो गई है क्योंकि देर कड़ोर में अगर आपको एक अच्छा all rounder मिल गया है जो गेन बाजी भी बहुत अच्छी करता है क्योंकि सिर्फ और सिर्फ डेर करोड प्राइस था एक एक अटाकिंग बैटर जो अपने हाथ में गेम को ले करके फॉर्ट बाटर आया लगातार पिछले कुछ टाइम से और गेन बाजी तो खैर करता ही है हसरंगा अब हसरंगा को ले करके बीच में यही बात आई थी यूँकि PSL से जब उनको अपने बोर्ड से एनोसी नहीं मिलाता PSL में जाने के लिए तो वहाँ पर थोड़ा सा विवाद जरूर आया था कि जी आप क्यूं ऐसे खिलाडियों को खरीदते हो PSL क्यों ऐसे खिलाडियों खरीटता है जहांपर आपको जो खिलाडी होता है उनका बोर्ड जब उनको अनोसी देता ही नहीं तो खिर फिलहाल उसमें PSL में नहीं खेल रहे हैं और अपनी टीम के साथ खेल रहे हैं अफगानिस्तान के खिलाफ महाँ पर अच्छी बल्ले बा सालों से भरा हुआ है आप Travis Head को देख लो Pat Cummins को देख लो यह दोनों World Cup विनर्स हैं आप असर अंगा को देख लो आप LPL के विरिंग कैप्टन है उसके बाद आप हेंड्री क्लासन को देख लो 200 विनिंग टीम के प्लेयर है वो फिर उसके बाद SAT20 के विनर माकरम है उसमें मतलब इस टीम में जो फॉर्ण के लाड़ी है वो ट्रॉफीज लिफ्ट कर रहे हैं लगातार तो RCB का तो पता नहीं लेकिन ये बात तरह है कि Sun Rises हाईदराबाद बहुत स्ट्रॉंग हो गई है Sun Rises हाईदराबाद के पास Henry Klaassen है Sun Rises हाईदराबाद के पास हसरंगा है Sun Rises ह इदराबाद के पास फिलाल Pat Cummins है Travis Head है बहुत सारे खराड़ी है तो यह है कि इस बार एक बार Orange Army जो है वो काफी मजबूत दिख रही है अब देखना यह होगा कि जिस तरह से लंका प्रीमेर लीग में उन्होंने परफॉर्म कर रहा था वहाँ पर यह हाइस रंड स्कोरर वहाँ पर यह सबसे जादा विकेट लेने वाले खिलाड़ी भी थे कुछ 9 match 9 inning जो उन्होंने खेली थे उसमें 280 रंग के असपास बना दिये थे और उसमें उन्होंने 19 विकेट ले ली थे दस इनिंग में 34 के आवरेज से तो T20 के फॉर्माट में हसरंगा को जब से ऐसा लग रहा RCB ने ड्रॉप किया है उसके बाद से उनकी परफॉर्मेंसे ऐसी आरे तो और ऐसा नहीं RCB को मौका नहीं मिला RCB ने उनकी परफॉर्मेंस देखी थी और ये उम्मीद की जा रही थी कि RCB ने उनको रिलीस जरूर कर दिया है लेकिन दुबारा से आक्शन में पिक कर लेगी लेकिन आक्शन के शुरुवाती राउंड में कोई भी इंट्रेस्ट नहीं था बट बाद में SRH पी जाकर के इंट्रेस दिखाया और उनको सिर्फ और सिर्फ डेर करोड में पिक कर लिया तो आप चलिए देखते हैं कि ये स्टील कैसी रहती है SRH के लिए SRH के पास जो टीम है वह काफी स्ट्रॉंग दिख रही है RCB तो खैर अपने आपका कुछ नुकसान तो कराई लिया लेकिन यू नेवर नो कि क्या हो दा IPL में What do you think कि क्या हसरंगा का SRH में जाना RCB के लिए सरदर्द बढ़ाएगा और क्या SRH को ट्रोफी लिफ्ट करवाएगा आपको क्या लगता है आपने रहे हैं मैंचे कामें सेक्शन में जरूर बताएं इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करते जाएं